Xiaomi के नए HyperOS का जो ऑफिशियल CONTROL CENTRE है वो अवेलेबल हो चुका है सभी Xiaomi Redmi And Poco devices में। बट सबसे पहले हम लोग करने वाले हैं इसका रिव्यू कि इस पे आपको खास क्या देखने को मिलता है। सबसे पहले लैंडस्केप में गाइस ये बहुत कमाल का लगता है देखने में और इसमें कुछ मेजर डिटेल्स हैं जो कि मैं आपको आगे बताऊंगा। बट सबसे पहले इसकी जो नई पोर्ट्रेट लुक है गाइस वो बहुत ही ज़्यादा कमाल की है। पुराने वाले CONTROL CENTRE से बहुत हद तक इंप्रूव्ड है, जहाँ पे सबसे पहले आपको मोबाइल डाटा और यहाँ पे वाईफाई का ऑप्शन देखने को मिलता है। नीचे म्यूजिक प्लेयर, ब्राइटनेस कंट्रोल का और वॉल्यूम का सेक्शन मिलता है। उसी के साथ एंड्रॉइड के ईस्टर एग मिलते हैं जो कि आप लोग सिंपली ऐड कर सकते हो। अभी एज सच यूजफुल नहीं है, बट अगर आपके पास कुछ प्रोडक्ट है Xiaomi का देन आप लोग यहाँ पे सिंपली ऐड कर सकते हो। उसी के साथ यहाँ पे ओवरऑल जो टूल बार है वो भी बहुत अच्छा है, जहाँ पे आपको बहुत सारे ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं और यहाँ पे मल्टीपल ऑप्शन ऐड किए हुए हैं। डार्क मोड के साथ भी ये काफ़ी अच्छा वर्क करता है और यहाँ पे आपको एनिमेशन भी देखने को मिलते हैं। नीचे आप लोग स्क्रॉल डाउन करोगे तो एडिट का ऑप्शन देखने को मिलता है, जहाँ पे आप लोग टैप करके और भी यहाँ पे टूल बार ऐड कर सकते हो। वैसे यहाँ पे सफिशिएंट है। अब आपको लेफ्ट राइट स्क्रॉल करने का ऑप्शन ऑफ कर दिया है, अब आप लोग सिंपली अप या डाउन ही कर सकते हो। बाकी जो इसके एनिमेशन है वो बहुत ज़्यादा स्मूथ हो चुके हैं पहले वाले CONTROL CENTRE से। तो पर्सनली ये चीज़ें मुझे काफ़ी अच्छी लगी। यहाँ पे थोड़ा सा बल्कि ज़रूर लगता है ये कि आपको यहाँ पे बहुत ज़्यादा ऑप्शंस देखने को मिल रहे हैं, बट कुछ लोगों को ये पसंद आएंगे जैसे कि मुझे। बाकी आप लोग यहाँ से सिंपली इसको रिमूव भी कर सकते हो अपने हिसाब से और ऐड करना चाहो तो और भी ऐड कर सकते हो। वैसे ऐड करने के लिए अब सिर्फ चार ही बचे हैं क्योंकि ऑलमोस्ट सारे ऑप्शन इन्होंने ऐड कर दिए हैं ऑलरेडी। उसी के साथ गाइज यहाँ पे लैंडस्केप की बात करें तो लैंडस्केप में भी इसका जो इंटरफेस है वो बहुत ही ज़्यादा सुंदर लगता है देखने में। यहाँ पे आप लोग देख सकते हो इसकी जो ट्रांसपेरेंसी है ना लैंडस्केप में वो बहुत ही सुंदर है। मतलब बैकग्राउंड में अगर आप लोग कोई वीडियो रन करते हो उस समय अगर आप लोग CONTROL CENTRE यूज़ करोगे तो आपको बहुत ही प्यारा यहाँ पे बुके देखने को मिलेगा। उसी के साथ यहाँ पे मैं एक वीडियो भी प्ले कर देता हूँ, लाइक मेरे ब्लॉग की है, लेटेस्ट ब्लॉग की, जिसका लिंक आपको मिल जाएगा नीचे डिस्क्रिप्शन में। तो यहाँ पे आपको देख सकते हो कि बैकग्राउंड में कितना अच्छा लग रहा है। मैं इसको फुल स्क्रीन कर देता हूँ ताकि आपको अंदाज़ा लग सके जो साइड में बार है वो आपको कम दिखाई दे। और सिंपली आप लोग यहाँ पे इसे इजीली पॉज कर सकते हो, प्ले कर सकते हो, फॉरवर्ड कर सकते हो। यहाँ पे आपको नाम देखने को मिल जाएगा, मेरे चैनल का नाम देखने को मिल जाएगा और वीडियो की छोटी सी इमेज देखने को मिल जाएगी। बाकी यहाँ पे आपको ऑप्शन मिल जाते हैं और जहाँ पे मैं आपको बता दूं कि इसको पॉज करके कि इसका जो रिस्पॉन्स टाइम है वो बिल्कुल एक्यूरेट है। मतलब जैसे ही मैं पॉज करूंगा बैकग्राउंड में जो वीडियो है वो पॉज हो जाएगी। पहले अराउंड एक से दो सेकंड का डिले होता था पुराने वाले CONTROL CENTRE में, बट अब ये चीज़ें फिक्स कर दी हैं तो अब आपको वो डिले देखने को नहीं मिलता। पोर्ट्रेट में भी गाइस सेम तरह से वर्क करता है, यहाँ पे ऐसा कोई दिक्कत नहीं है। आपको कुछ इस तरह के लुक देखने को मिलती है जिस पे अगर आप लोग टैप करोगे तो ऐसा कोई चेंजेस देखने को नहीं मिलेंगे। बट ओवरऑल गाइस यूआई की लुक काफी अच्छे से अडेप्ट कर लेता है ये, और ये चीज मुझे काफी अच्छी लगी। और यहाँ पे आप लोग एक और चीज नोटिस करोगे कि इसकी जो कंपैटिबिलिटी है वो बहुत अच्छी है, क्योंकि CONTROL CENTRES पहले भी आए हैं बट वो इतने ज़्यादा स्टेबल नहीं होते थे। अगर HyperOS की बात करूँ तो, तो ये बहुत हद तक स्मूथ एक्सपीरियंस दे रहा है। और जैसा कि उन्होंने बोला है कि हम इसके जो यूआई है उसको पूरी तरह से चेंज करने ही वाले हैं, तो ये उनके लिए एक बेटर स्टेप हो सकता है। उसी के साथ डार्क मोड के साथ भी ये काफ़ी अच्छा वर्क करता है और आप इसे सिंपली अनइंस्टॉल भी कर सकते हो। बट उससे पहले गाइस मैं आपको दिखा दूं कि मैंने HyperOS तो इंस्टॉल नहीं कर रखा है, मैंने ऑफिशियली MIUI वाला जो MIUI है गाइस वही देखने को मिल रहा है। तो मुझे लगता है कि मुझे एक अपडेट भी आ रखा है, तो मैं आपको दिखा देता हूँ यहाँ पे लाइव। तो मैंने कोई कस्टम रोम इंस्टॉल नहीं की है, कोई रूट नहीं किया है, और मुझे पता है कि आप लोगों को सिस्टम यूआई प्लगइन के बारे में पता ही होगा। जिनको नहीं पता गाइस, ये प्लगइन्स होते हैं जो कि नए hyperos में से एक्सट्रैक्ट किए गए हैं, जिसको इंस्टॉल करके आप लोग इसे सिंपली एक्सेस कर सकते हो। तो ये रही वो APK system UI plugin की, जिसका वर्जन 15 देखने को मिल रहा है। बट एक्चुअली आप सभी को पता है कि अब hyperos आ रहा है, तो अब से ये हर बार hyperos ही डिनोट करेगा। और इसकी जो APK है वो आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी, वहाँ से जाके आप लोग डाउनलोड कर सकते हो। जैसे आप इसे इंस्टॉल कर लोगे उसके बाद बहुत सारे लोगों को दिक्कत आती है इसको अनइंस्टॉल करने के लिए, तो वो भी मैं आपको दिखा दूंगा। बट आप लोग देख सकते हो कि Xiaomi के सिक्योरिटी स्कैन ने इसको सेम भी बताया है, जो कि आप सभी को पता है कि इंटरनली ये बहुत रेयरली होता है, क्योंकि कई बार आपको पैकेज एरर आ जाता है या फिर APK install ही नहीं होती। बट इसमें ऐसा जैसा कोई इशू नहीं देखने को मिलता और सिंपली इंस्टॉल हो जाता है और वर्किंग कंडीशन में होता है। और इसी के साथ मैं आपको इसे अनइंस्टॉल करके भी दिखा देता हूँ। आपने जाना है मैनेज ऐप्स में, उसके बाद थ्री डॉट्स पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको देखने को मिलती है हाइड सिस्टम सर्विसेज। आपने यहाँ पे चेंज करना है शो ऑल ऐप्स पे, सिंपली टैप करना है यहाँ पे। उसके बाद जाना है सर्च बार पे और यहाँ पे आपने सर्च करना है सिस्टम। जैसे आप लोग सिस्टम लिख दोगे उसके बाद सिंपली यूआई लिखना है और सेकंड ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएगा सिस्टम यूआई प्लगइन का, जिस पे आपने सिंपली टैप करना है। यहाँ पे मैं आपको शो कर देता हूँ सिस्टम यूआई आपको देखने को मिल चुका है। नीचे आपको जो सेकंड ऑप्शन देखने को मिल रहा है आपने उस पर टैप करना है और यहाँ पे आपको ऑप्शन मिल जाएगा अनइंस्टॉल अपडेट्स का, जिस पे आपने सिंपली टैप करना है। और जैसे आप लोग टैप करोगे उसके बाद ये जो नया CONTROL CENTRE है वो ईजिली रिमूव हो जाएगा आपकी किसी भी Xiaomi Redmi Poco के डिवाइस में। अब इसको इंस्टॉल करना भी इजी है और रिमूव करना भी। ओवरऑल जो एक्सपीरियंस है वो भी बहुत अच्छा और बहुत ही स्मूथ है। इसकी टेस्टिंग मैं एक वीक तक और करूंगा, अगर मुझे बग देखने को मिलते हैं तो उसके रिगार्डिंग इन्फॉर्मेशन दे दूंगा। बट मुझे तो पर्सनली पसंद आया, तो आपके सामने ही मैं इसको फिर से इंस्टॉल कर देता हूँ ताकि आपको कोई ऐसा मन में डाउट ना रहे। बाकी आप लोग इसको सिंपली डाउनलोड कर सकते हो। ये APK आपको मिल जाएगी हमारे टेलीग्राम चैनल पे, तो वहां से जाके आप लोग सिंपली इंस्टॉल कर सकते हो। बाकी ऐसा कोई दिक्कत आपको देखने को नहीं मिलेगी। और पर्सनली मुझे तो ये CONTROL CENTRE बहुत ज़्यादा पसंद आया। आपको पसंद आया या नहीं गाइस कमेंट सेक्शन में बता सकते हो। और hyperos के रिगार्डिंग और इन्फॉर्मेशन के लिए गाइस आप लोग चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हो। So guys thank you for watching, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।